हेलो दोस्तों, फिर एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे बिहार का स्पेशल 100 टॉप जीके, ठीक है, जो कि बिहार के लगभग सभी कंपटीशन एग्जाम में पूछे ही जाते हैं और इसमें से बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। यदि आप बिहार का कोई सा भी एग्जाम देने वाले, बिहार पुलिस या कुछ भी, तो आप इस वीडियो को कृपया करके पूरा देख लीजिएगा ताकि आपके एग्जाम में कोई सा भी दिक्कत ना हो, बिहार से जो भी जीके का सवाल आ जाए। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग करते हैं स्टार्ट और देखते हैं आज का सबसे पहला सवाल। तो आज का सबसे पहला सवाल आपके सामने में ये रहेगा, बिहार दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है ना। बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को मनाया जाता है। तो आज का दूसरा सवाल आपका रहेगा, बिहार की राजधानी कहाँ है, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है बिहार की राजधानी पटना है, ठीक है। तो आज का तीसरा सवाल आपका रहेगा, बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ है? तो बिहार का जो उच्च न्यायालय है वो भी पटना ही है। तो आज का आपका चौथा सवाल रहेगा, बिहार का राजकीय भाषा क्या है? तो बिहार का राजकीय भाषा हिंदी और उर्दू है, हिंदी और उर्दू है। बिहार का राजकीय भाषा कौन है? तो हिंदी और उर्दू है। चलिए, तो आज का पांचवा सवाल आपका रहेगा, बिहार का राजकीय वृक्ष कौन है? तो बिहार का राजकीय वृक्ष पीपल है। बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है? तो पीपल है। तो आज का छठा सवाल आपका रहेगा, बिहार का राजकीय फूल कौन है? तो बिहार का राजकीय फूल गेंदा है। कौन है? गेंदा है, ठीक है। चलिए, और सात नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार का राजकीय पशु कौन है? तो बिहार का राजकीय पशु बैल है। बिहार का राजकीय पशु क्या है? तो बैल है। तो आपका आठवां सवाल रहेगा, बिहार का राजकीय पक्षी कौन है? तो बिहार का राजकीय पक्षी आपका हो जाएगा यहाँ पे गोरैया, ठीक है। चलिए, तो आज का नौवां सवाल आपका रहेगा, बिहार में प्रमंडल की संख्या कितनी है? तो बिहार में प्रमंडल की संख्या नौ ठो है, ठीक है, नौ है। तो आज का दसवां सवाल आपका रहेगा, बिहार में जिलों की संख्या कितनी है? तो बिहार में जिले की संख्या जो है ना वो अड़तीस है। चलिए, तो ग्यारह नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार में कितने अनुमंडल है? तो बिहार में सिर्फ 101 अनुमंडल है। और बारहवां सवाल आपका रहेगा, बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितना है? तो बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या जो है इक्कीस है, ठीक है ना। और इसमें भारत का जो सबसे पुराना विश्वविद्यालय था नालंदा विश्वविद्यालय, वो भी बिहार ही में था, ठीक है ना। चलिए, तो आज का आपका तेरहवां सवाल रहेगा, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन है? तो बिहार में जो सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला है ना वो है पटना, ठीक है। यहाँ पे सबसे अधिक आबादी है बिहार की। तो चौदह नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा शेखपुरा, ठीक है। शेखपुरा में 2011 की जनगणना के अनुसार बहुत ही है ना, पूरे मतलब मतलब पूरे बिहार में जो है ना सबसे कम जनसंख्या कहाँ पे है? तो वो शेखपुरा में ही है।
तो आपका पंद्रह नंबर सवाल में रहेगा, बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो वो हो जाएगा मुंगेर, ठीक है ना। मुंगेर में लड़का की तुलना में लड़की और भी बहुत ज़्यादा कम है, और जबकि ठीक ठाक जो वाला जिला है ना वो है गोपालगंज, ठीक है ना। बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो वो हो जाएगा गोपालगंज। गोपालगंज में एक हज़ार लड़का पे लड़कियों की जनसंख्या फिर भी ठीक ठाक है। चलिए, तो सत्रह नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा रोहतास, ठीक है ना। और दूसरा नंबर पे आता है पटना का नंबर। रोहतास के बाद किसका नंबर आता है? पटना का नंबर, ठीक है ना। तो रोहतास में जो साक्षरता दर है ना वो आपका हो जाएगा लगभग सत्तर पॉइंट छः पॉइंट है ना, सत्तर पॉइंट छः आठ परसेंट हो जाएगा, ठीक है ना। आ, बिहार में साक्षरता वाला जिला सबसे अधिक कौन है? तो वो है रोहतास। और रोहतास में साक्षरता वाला जिला कौन है? तो मतलब कितना है? तो सत्तर पॉइंट छः आठ। और भारत में जो सबसे अधिक मतलब साक्षरता वाला राज्य है ना वो है केरल। वो कौन है भारत में? केरल राज्य, ठीक है। और बिहार में सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला कौन है? तो वो हो जाएगा रोहतास। चलिए अठारह अठारह नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार में सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन है? तो वो हो जाएगा आपका पूर्णिया। चलिए उन्नीस में रहेगा आपका, बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा किशनगंज। किशनगंज में सबसे अधिक बिहार में वर्षा होती है। चलिए तो आज का बीस नंबर सवाल आपके सामने रहेगा, बिहार में सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन है? तो वो हो जाएगा औरंगाबाद, है ना। चलिए और इक्कीस में आपका रहेगा, बिहार में सबसे ज़्यादा ठंड किस जिला में पड़ता है? तो आप लोग इसका आंसर एक बार कमेंट कर दीजिएगा। और सबसे ज़्यादा जो गर्मी पड़ता है ना वो तो गया में पड़ता है, ठीक है ना। बिहार में सबसे ज़्यादा गर्मी किस जिला में पड़ता है? तो गया जिला में पड़ता है। और सबसे कम किस जिला में पड़ता है? आप लोग एक बार मुझे कमेंट कर दीजिएगा इसका आंसर। चलिए तो बाईस नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार में सबसे बड़ा नगर कौन है? तो बिहार में जो सबसे बड़ा नगर है ना वो पटना है, ठीक है। चलिए तो आज का तेईसवां सवाल आपका रहेगा, बिहार शब्द का है ना मूल अर्थ क्या है? तो बिहार शब्द का मूल अर्थ होता है बुद्धों की रहने की जगह, ठीक है ना। बौद्ध जहाँ पे रहते हैं ना हम लोग उसी को क्या कहते हैं? बिहार कहते हैं। या हम लोग उसी को क्या कहते हैं? विहार। विहार का मतलब जहाँ पे बौद्ध लोग ठहरते हैं, है ना, रहते हैं। चलिए तो चौबीस नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार में नमक सत्याग्रह आरंभ कब हुआ था? तो बिहार में है ना नमक सत्याग्रह आरंभ जो हुआ था ना वो पंद्रह अप्रैल 1930 को हुआ था, सारण और चंपारण जिले से। अगर भारत की बात किया जाए तो भारत में जो ये स्टार्ट किया गया था ना नमक सत्याग्रह आंदोलन, गांधी जी के नेतृत्व में स्टार्ट किया गया था, ठीक है ना। और गांधी जी के नेतृत्व में ये जो स्टार्ट किया गया था वो 12 मार्च 1930 को स्टार्ट किया गया था, ठीक है ना। 12 मार्च 1930 को स्टार्ट किया गया था और इसको 5-6 अप्रैल को क्या कर दिया जाता है? समाप्त कर दिया जाता है। चलिए तो आपका पच्चीस सवाल में रहेगा, बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग कब प्रस्तुत की गई थी, है ना। तो 1906 में मांग की गई थी और 1912 में है ना विभाजन हो जाता है बंगाल से।
चलिए, तो छब्बीस नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में कब गठन हुआ? तो 1580 ईस्वी में। तो सत्ताईस नंबर सवाल में आपका रहेगा, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। वर्तमान में बिहार विधानसभा में है ना कितने सदस्य हैं? तो टू फोर थ्री, दो सौ तैंतालीस हो जाएगा। और अट्ठाईस में दिया है, बिहार से लोकसभा के लिए सदस्य चुने जाते हैं, कितने चुने जाते हैं? तो चालीस चुने जाते हैं वर्तमान में, में भी। उनतीस में रहेगा आपका, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो आप लोग को याद रखना है, पटना उच्च न्यायालय की जो स्थापना हुई थी ना, वो आपका हुआ था 1917 में हुआ था, ठीक है ना, 1917 में समथिंग हुआ था, ठीक है। चलिए, तो आपका अगला सवाल रहेगा तीस नंबर, बिहार राज्य सभा सीटें, बिहार राज्य में सभा सीट कितनी है? तो बिहार राज्य में जो सभा की जो सीटें हैं ना, वो सोलह ठो है, ठीक है। चलिए, तो आपका इकतीस नंबर सवाल है, झारखंड बिहार से कब अलग हुआ? तो आपको याद रखना है पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को बिहार से झारखंड क्या हो गया, अलग हो गया, है ना। झारखंड राज्य पहले बिहार में ही था, लेकिन पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को क्या हो गया, वो अलग हो गया। चलिए, बत्तीस में है, बिहार और उड़ीसा का विभाजन कब हुआ था? तो याद रखिएगा 1936 में हुआ था, ठीक है ना। चलिए, तैंतीस में दिया है, बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे, ठीक है ना, तो जयप्रकाश नारायण थे। चौंतीस में दिया आपका, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी, बिहारी के संपादक कौन थे, ठीक है ना, तो आपको याद रखना है बाबू महेश्वर प्रसाद थे। चलिए पैंतीस में दिया आपका, बिहार में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन है ना हुआ था, कहाँ पर हुआ था? तो आपको याद रखिएगा गया में हुआ था। तो छत्तीस नंबर सवाल में आपने दिया है, बिहार में किसान सभा की स्थापना है ना किसने किए थे? तो याद रखिएगा सहजा, सहजानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी। चलिए, तो सैंतीस नंबर सवाल में आपका रहेगा, बिहार बंगाल से कब पृथक हुआ? तो बिहार जो बंगाल से पृथक हुआ ना वो 1912 में हुआ। कब हुआ? 1912 में हुआ, ठीक है ना, बाईस मार्च 1912 में हुआ था। चलिए अड़तीस अड़तीस नंबर सवाल में आपका रहेगा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार के नेता कौन थे? तो ये थे आपका कुंवर सिंह। कौन थे? कुंवर सिंह थे, ठीक है ना, जो मतलब मरते मरते तक ना ये अंग्रेजों से लड़ते रहे, ठीक है ना। चलिए उनचालीस नंबर सवाल में आपका रहेगा, पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया है ना, किसके द्वारा बनाया गया था? तो शेरशाह के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। चलिए चालीस में रहेगा, बिहार के सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? तो वो हो जाएगा शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी। इकतालीस में दिया आपका, नालंदा विश्वविद्यालय के वैभव को किसने नष्ट किया? तो आपको याद रखना है बख्तियार खिलजी, ठीक है ना, ये तुर्की के थे, इन्हीं के द्वारा क्या किया गया, नालंदा विश्वविद्यालय को है ना समाप्त किया गया है ना, नष्ट कर दिया गया। चलिए बयालीस नंबर सवाल में आपका ये रहेगा, बिहार की राजनीतिक शैक्षणिक शक्ति किस काल में सांस्कृतिक गरिमा खंडित हुई? तो याद रखेंगे मध्यकाल में। चलिए 43 में आपका रहेगा, किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम बिहार को अपना साम्राज्य में मिलाया था? तो वो हो जाएगा आपका अकबर हो जाएगा। तो 44 में आपका दिया है, पाटलिपुत्र के संस्थापक कौन थे? तो पाटलिपुत्र के संस्थापक थे उदयन। कौन थे? उदयन थे। चलिए अगला सवाल आपका रहेगा पैंतालीस नंबर, पाटलिपुत्र स्थित चंद्रगुप्त का महल बना था, क्या चीज़ से बना था? तो लकड़ी के टुकड़े से बना था, ठीक है ना, तो लकड़ी सबसे बना था, याद रखिएगा। तो छियालीस में आप लोग का दिया है, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने बनाई थी। तो सैंतालीस नंबर सवाल में आपका दिया गया है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन क्रांति के नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हो गया था, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है कुंवर सिंह का देहांत जो हो गया था ना वो अठारह सौ अंठावन में हो गया था। कब हो गया था? अठारह सौ अंठावन में। याद रखेंगे आप लोग, इनका जो है ना मृत्यु हुआ था वो 26 अप्रैल को हुआ था, है ना, 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को। और जन्म की बात करें तो कुंवर सिंह जी का जन्म है ना 13 नवंबर 1777 में इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था, ठीक है। चलिए हम बात करें अब 48 नंबर की, तो 48 नंबर में दिया आपका चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे चाणक्य, ठीक है। तो उनचास में आपका दिया है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई थी, पटना में हुई थी, याद रखिएगा। पचास में दिया है बिहार केसरी से किसे संबोधित किया जाता है? तो आपको याद रखना है श्री कृष्ण सिंह को, है ना, श्री कृष्ण सिंह को बिहार का केसरी के नाम से है ना संबोधित किया जाता है। तो इक्यावन में दिया आप लोग का किस देश की सीमा बिहार राज्य से जुड़ती है? तो बिहार राज्य जो है ना किस देश की सीमा से जुड़ती है? तो नेपाल राज्य की सीमा से जुड़ती है। तो आप लोगों के लिए मैं अगर इतना मेहनत कर सकता हूँ तो आप लोग का भी फर्ज बनता है वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए और आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है ना। चलिए तो आज का बावन नंबर सवाल आपके सामने रहेगा, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बिहार का शोक याद रखेंगे आप लोग कोसी को कहा जाता है, ठीक है। चलिए तिरपन में दिया आप लोग का, बिहार में मुगल स्थापत्य कला का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है, तो याद रखेंगे मनेर स्थित शाह दौलत का मकबरा, ठीक है। चलिए चौवन में आप लोग का दिया है बच्चों, मध्यकाल में बिहार आने वाले ईरानी यात्रियों में कौन एक है ना धर्माचार्य था? तो याद रखेंगे आप लोग वह बहानी था, ठीक है। पचपन में आप लोग का दिया है बिहार पर उर्दू भाषा में किसके द्वारा ऐतिहासिक रचना लिखी गई है? तो साद आ जी। चलिए तो पचपनवें सवाल में आपका दिया था बिहार पर उर्दू भाषा में किसके द्वारा ऐतिहासिक रचना लिखी गई है? तो साद अजीदाबादी के द्वारा, ठीक है ना। चलिए छप्पन में रहेगा आपका बिहार में हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा आप लोग 1919 में। कब हुआ था? तो 1919 में हुआ था, ठीक है ना, 19 अक्टूबर 1919 को हुआ था। चलिए तो संतावन में है बिहार रिसर्च सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो आपको याद रखना है बिहार रिसर्च सोसाइटी की जो स्थापना हुई थी ना वो 1915 में हुई थी। अगला सवाल आपका सामने आएगा पटना संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है पटना जो संग्रहालय थे ना इसका स्थापना हुआ था, आपको याद रखना है 1917 में हुआ था, ठीक है ना। और पूछा जाएगा कि बिहार में कितने संग्रहालय है, तो बिहार में बच्चों 26 संग्रहालय याद रखिएगा। उनसठ में आप लोग का दिया है मगध के परवर्ती गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा कृष्णगुप्त थे। कौन थे? तो कृष्णगुप्त थे, ठीक है। चलिए तो हम लोग चलते हैं साठ नंबर की तरफ।
तो साठ में दिया है बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री कौन था? तो वो हो जाएगा वो है ना पिट्टर मुंडी हो जाएगा। इकसठ में दिया आप लोगों का बिहार में किस मुगल शासक का राज्याभिषेक अंग्रेजों के संरक्षण में हुआ था? तो शाह आलम द्वितीय का हुआ था। चलिए बासठ में दिया आपका बाबू कुंवर सिंह ने कहाँ पर बंदूक तथा गोला बारूद बनाने का कारखाना स्थापित किया था? तो वो हो जाएगा जगदीशपुर में। कहाँ पे? जगदीशपुर में। अगला सवाल आपका दिया है संविधान की अष्टम अनुसूची में शामिल होने वाली बिहार की पहली क्षेत्रीय भाषा कौन सी है? तो वो हो जाएगा मैथिली हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? मैथिली हो जाएगा। चलिए चौंसठ देखिए, बिहार में स्थापित होने वाला पहला बैंक कौन है? तो बिहार में जो सबसे पहला बैंक आया था वो इलाहाबाद, ठीक है। चलिए पैंसठ में दिया है बिहार में आई सबसे भीषण बाढ़, है ना, तो बिहार में जो सबसे भीषण बाढ़, खतरनाक बाढ़ आई थी वो 1975 में आई थी। तो छियासठ नंबर देखेंगे आप लोग, तो छियासठ में दिया है बिहार की प्रथम सिंचाई परियोजना का नाम है ना, तो सोन बहु उद्देशीय परियोजना है। सड़सठ में आपका दिया था बिहार में स्थापित पहला चीनी मिल, है ना, तो आपको याद रखना है पहला जो चीनी मिल था ना वो भटौरा में लगाया गया था 1904 में समथिंग। तो अड़सठ में आपका दिया है बिहार में स्थापित प्रथम दूरदर्शन प्रसारण केंद्र कहाँ है, ठीक है ना, तो मुजफ्फरपुर में था, ठीक है ना, 1978 में इसका स्थापना हुआ था। तो उनहत्तर में दिया है नालंदा महाविहार को आर्थिक अनुदान देने वाला वाले शासक कौन थे? तो हर्षदेवपाल तथा धर्मपाल थे, ठीक है ना। चलिए सत्तर में दिया आम की वह प्रजाति जो केवल बिहार में ही पाई जाती है, तो वो हो जाएगा आपका सफेदा हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए इकहत्तर नंबर देखेंगे, बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक में है, ठीक है ना, तो वो हो जाएगा आपका सोन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सोन हो जाएगा। बहत्तर में दिया है बिहार में तेल शोधक कारखाना कहाँ पे है? तो वो हो जाएगा आपका बरौनी में। कहाँ पे हो जाएगा? बरौनी में हो जाएगा। तिहत्तर में दिया है किस फसल के उत्पादन में बिहार देश में अग्रणी है? तो वो हो जाएगा मखान है, ठीक है ना। क्या हो जाएगा वो? मखान, ठीक है ना, मखान देश में अग्रणी है, एक नंबर पे है। तो चौहत्तर में आपका आएगा बिहार में डालमिया नगर प्रसिद्ध है किसके लिए? तो चमड़ों के लिए प्रसिद्ध है ना, चमड़ा के लिए। बिहार में केला उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र कहाँ है? तो वो हो जाएगा हाजीपुर। हाजीपुर का केला प्रसिद्ध है और आपका जो मुजफ्फरपुर है उसका लीची प्रसिद्ध है बिहार का, ठीक है ना। और आपको याद रखना है, हाँ आपको याद रखना है मिथिलांचल के जो ये है ना मधुबनी, मिथिलांचल की आपको याद रखना है मधुबनी जो है ना उसका मखान प्रसिद्ध है, ठीक है ना। चलिए ककोलत जल प्रताप बिहार के किस जिले में स्थित है? तो याद रखेंगे नवादा जिले में। कौन सी झील बिहार में स्थित है? तो अनुपम झील स्थित है, ठीक है ना। चलिए अठहत्तर देखिए, नालंदा विश्वविद्यालय विश्व प्रसिद्ध था किसके लिए? तो बौद्ध धर्म दर्शन के लिए। उनासी में दिया है बिहार आने वाला पहला अंग्रेजी यात्री कौन था? तो वो हो जाएगा राल्फ फिच हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अस्सी में दिया अंतिम मौर्य सम्राट कौन थे? तो बृहद्रथ थे, ठीक है ना, वीरदर्थ थे। इक्यासी में दिया है गुप्त सम्राट जिसने हुनों को पराजित किया था कौन? वो थे सजंद गुप्त थे, ठीक है ना, सजंद गुप्त थे। बिरासी में दिया सम्राट अशोक के पिता कौन थे? तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बिंदुसार थे, याद रखिएगा। तिरासी में दिया अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन है? तो वह है पाली भाषा। कौन भाषा है? पाली भाषा है। चौरासी में दिया अजात शत्रु के वंश का नाम क्या थे? तो हर्यंक वंश, हर्यक वंश, ठीक है ना। पचासी में दिया आप लोग का दो हज़ार एक जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या कितनी थी? तो आपको याद रखना है आठ करोड़ उनतीस लाख अंठानवे हज़ार पाँच सौ नौ थी, ठीक है ना। चलिए हाँ, तो छियासी में आप लोग का दिया है अजात शत्रु किस राज्य को पराजित नहीं कर सका? तो अवंती। किसको? अवंती को, ठीक है ना। चलिए सतासी में दिया वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन वर्णन उपलब्ध है, तो वो हो जाएगा इंडिका, ठीक है ना। और आपको याद रखना है पटना का पुराना नाम क्या था? तो पाल पाटलिपुत्रम था, पाटलिपुत्र, ठीक है, याद रखिएगा। बिहार की सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन कौन है? कोसी नदी। कोसी नदी क्या करता है ना, अपने सबसे ज़्यादा मतलब ना वो लेफ्ट राइट करता है, अपना दिशा बदलता रहता है। बिहार की प्रचलित कला कौन है? तो वो हो जाएगा मधुबनी पेंटिंग, ठीक है। नब्बे में दिया आपका कुंवर सिंह के पिता का नाम क्या था? तो साहबजादा सिंह। क्या था? साहबजादा सिंह था। बिहार प्रसिद्ध है किस पर्व के लिए प्रसिद्ध है? तो वो जाएगा छठ पूजा के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है ना। चलिए बिरानवे में दिया है मगध महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो वो हो जाएगा राजगिरी। क्या हो जाएगा? राजगिरी। राजगिरी का मतलब राजा का घर, ठीक है ना। चलिए तिरानवे में दिया है बिहार के किस स्थान पर प्रथम जैन सम्मेलन हुआ था? तो वो हो जाएगा राजगिरी में ही हुआ था, ठीक है ना। चलिए चौरानवे में दिया है बिहार का अभिशाप किस नदी को कहा जाता है? तो अभिशाप भी कोसी नदी को ही कहा जाता है, क्योंकि इससे सबसे ज़्यादा तबाही होता है बिहार को। पंचानवे में दिया बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो श्री कृष्ण सिंह थे, ठीक है ना। और औरत में पूछेगा तो तेज प्रताप का मम्मी हो जाएगा वो, ठीक है ना, याद रखिएगा। तो छियानवे में दिया आपका बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो जयराम दयाल दौलत राम थे, याद रखिएगा। और संतानवे में दिया आपका बिहार में वर्तमान में अड़तीस जिले है, ठीक है ना। अभी वर्तमान में अड़तीस जिले हैं। झारखंड राज्य बनने से पहले, ठीक है ना, जब झारखंड राज्य बिहार में थे तब बिहार में कितने जिले थे? तो चौवन जिले थे, याद रखिएगा। जब झारखंड अलग हो गया तो सिर्फ अड़तीस जिले बच गए हैं। अंठानवे में दिया है बिहार में सर्वप्रथम आने वाला विदेशी यात्री कौन था? तो वो हो जाएगा मेगास्थनीज, ठीक है ना। तो आपका लास्ट सेकंड सवाल रहेगा निन्यानवे नंबर, बिहार के किस नगर से भारत के महान ज्योतिष आचार्य आर्यभट्ट का गहरा संबंध रहा? तो वो हो जाएगा पाटलिपुत्र से, ठीक है ना। आर्यभट्ट का आर्यभट्ट जो ना जीरो का आविष्कार भी कहते हैं, आपको याद होगा। तो एक सौ में दिया आप लोग का बिहार राज्य की स्थापना की घोषणा किस दिन हुई थी? तो बारह दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को हुई थी, ठीक है ना। तो आशा करेंगे कि आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा रहा होगा। यदि आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा होगा, आपको अगर आपको थोड़ा सा ही फायदा हुआ होगा तो प्लीज़ वीडियो को तो लाइक कर ही दिए होंगे आप लोग। अगर चैनल पे पहली बार होंगे, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब भी कर देंगे, ठीक है ना। अगर किसी बच्चों को ये वाली पीडीएफ चाहिए ना तो आप पीडीएफ ले सकते हो। आपको व्हाट्सअप करना है पचासी जीरो सात सौ छियासी तीस इकसठ पे, ठीक है ना। तो ये वाली आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही रहेगा। Thanks for watching, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के लिए नए वीडियो में। जब तक के लिए दीजिए इजाज़त, bye bye, thanks for watching.